हेलो VIRGO, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो VIRGO यानी KANYA राशि, नमस्ते, मैं सुरेश गौड़ स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने ट्रिपल SSS HINDI TAROT पर। तो ये 27 OCTOBER से 31 OCTOBER के लिए एक 5 दिन की लव रीडिंग होगी, जो इसमें हम आपके और आपके पार्टनर की एनर्जी देखेंगे और इसमें देखेंगे कि आप और आपके पार्टनर एक दूसरे से कितने से के लिए क्या फीलिंग रखते हैं, वो एक दूसरे से क्या चाहते हैं और इस रिश्ते का आउटकम क्या रहने वाला है। ये एक जनरल रीडिंग है, ये आप जानते हैं फ्रेंड्स कि ये सब पर रेजोनेट नहीं होती, तो जिस पर जितनी रेजोनेट होती है एक्सेप्ट कीजिए, बाकी औरों के लिए पास कीजिए। तो चलिए चलते हैं, ये आपके पार्टनर आपके लिए क्या फीलिंग रखते हैं, आप के पार्टनर आपसे क्या चाहते हैं, आप अपने पार्टनर के लिए क्या फीलिंग रखते हैं और आप उनसे क्या चाहते हैं और इसका आउटकम रिश्ते का क्या रहने वाला है। तो आप ये VIRGO, आपके पार्टनर आपके लिए क्या फीलिंग रखते हैं? आपके पार्टनर कहीं ना कहीं काफ़ी उदास दिख रहे हैं, सैड दिखाई दे रहे हैं, वो किसी चीज़ को लेकर पछता रहे हैं, वो उनको कोई ना कोई पछतावा है, कोई ना कोई मिसअंडरस्टैंडिंग है, वो कंफ्यूज में, कंफ्यूजन है, में है, परेशानी में है, टेंशन में है। तो हो सकता है कि उनको पास्ट में कुछ किसी चीज़ को लेकर घाटा हुआ हो या प्यार में उनको धोखा मिला हो, तो वो, वो धोखा खाए हुए दिख रहे हैं। वो सोच रहे हैं कि इस रिश्ते को आगे बढ़ाया जाए, नहीं बढ़ाया जाए। वो दुविधा में है, वो परेशानी में है, वो लगातार इसका कॉन्स्टेंटली सोचे जा रहे हैं कि इस रिश्ते में आगे बढ़ाया जा, बढ़ा जाए, नहीं बढ़ा जाए। वो जो रिश्ता, जो प्यार उनको दिखाई दे रहा है, जो उनके सामने है, वो उसको, उसको भी नहीं एक्सेप्ट कर पा रहे हैं। जो उन्होंने प्यार में, मोहब्बत में धोखा खाया है, लगातार उसको देखे जा रहे हैं, उसके बारे में सोच रहे हैं। तो आपके पार्टनर <clears throat> VIRGO, आपके पार्टनर आपसे क्या चाहते हैं? व्हील ऑफ फॉर्चून, आपके पार्टनर एक अच्छे समय का इंतजार कर रहे हैं आपसे। आपसे वो बहुत प्यार करते हैं, मोहब्बत करते हैं आपसे।
सोच रहे हैं, वो आपसे चाह रहे हैं कि समय अगर समय फेवर में है तो इसके लिए, इसके बारे में सोचा जाए। एक ये जो दूर, दूरियाँ हैं, जो पछतावा है, जो गलत पास्ट में हुआ है, उस सबको भूल कर एक नई शुरुआत की जाए, नई बिगनिंग की जाए। समय को गंवाए बिना अगर समय फेवर में है तो इसका फ़ायदा उठाया जाए। वो इस इस समय का फ़ायदा उठाना चाहते हैं या कह सकते हैं कि वो आपसे एक रिश्ता बनाना चाहते हैं, एक कह सकते हैं कि एक लॉटरी, एक ड्रॉ खेलना चाह रहे हैं। वो चाहते हैं कि समय रहते इसमें एक नया रंग भरा जाए और वो ये भी चाह रहे हैं कि इसमें कोई धोखाधड़ी ना हो, कोई चालबाजी ना हो, कोई छलावा ना हो, ये सिर्फ प्यार और मोहब्बत भरा रिश्ता हो। तो ऐसा भी वो आपसे चाह रहे हैं। वो आपसे कम्युनिकेशन चाहते हैं, वो वो चाह वो चाहते हैं कि ये जन्म जन जन्मांतर का रिश्ता हो, वो आपके साथ एक अच्छी बिगनिंग, अच्छी शुरुआत चाह रहे हैं। वो एक बार और भाग्य के भरोसे रहकर इस रिश्ते को आगे बढ़ाने की सोच रहे हैं। तो वो चाहते हैं कि आप भी इस रिश्ते में आगे बढ़ें, उनके बारे में सोचें, उनसे बातें करें, ऐसा सब वो आपके लिए फील कर रहे हैं, ऐसा वो आपसे चाह रहे हैं आपके पार्टनर द एम्परर. आप अपने पार्टनर के लिए क्या फील कर रहे हैं? तो VIRGO VIRGO आप फील करते हैं कि जो आपके पार्टनर हैं वो काफ़ी बुद्धिमान हैं, काफ़ी समझदार हैं, वो काफ़ी दुखों से निकले हैं, काफ़ी परेशानियों से निकले हैं, तो वो सब जानते हैं, वो इसको समझ सकते हैं। वो प्यार को समय नहीं दे रहे हैं, वो सिर्फ और सिर्फ वो कभी प्यार भरी बातें नहीं करते, मोहब्बत भरी बातें नहीं करते, वो सिर्फ और सिर्फ काम को आ, काम को प्यार करते हैं, वो मुझसे प्यार नहीं करते हैं, ऐसा वो फील कर रहे हैं। वो सोचते हैं कि उनको प्यार प्यार के लिए बातें कर, करने के बारे में सोचना चाहिए, रिश्ते के बारे में सोचना चाहिए, ऐसा भी वो फील कर रहे हैं। हो सकता है कि आ, आप में से कोई एक बड़ा हो सकता है, या तो आप बड़े हो सकते हैं या तो आपके पार्टनर बड़े हो सकते हैं। और आ, आप अपने पार्टनर के लिए फील कर रहे हैं कि आप सिर्फ और सिर्फ काम को अहमियत देते हैं, प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ को एक साथ लेकर चलते हैं। तो आ, आप सोचते हैं कि उनको इसको अलग-अलग करना चाहिए और कभी-कभार उनको भी प्यार भरी मोहब्बत भरी बातें कर, करनी चाहिए, ऐसा भी आप फील कर रहे हैं कि वो भी इसके बारे में सोचें। <clears throat> दूसरों के बारे में सोचने की बजाय प्यार के बारे में सोचें। ऐसा भी वो आप बार बार अपने प्यार के लिए फील कर रहे हैं कि मेरा प्यार मेरे लिए सोचे और मेरे मेरे लिए समय निकाले, मुझसे प्यार भरी बातें करें। वो सिर्फ और सिर्फ काम के पीछे पड़े रहते हैं, तो इससे प्यार में तनाव आता है। तो ऐसा भी आप अपने प्यार के लिए फील कर रहे हैं। आप अपने प्यार से क्या चाहते हैं? आप VIRGO चाह रहे हैं कि जो टेंशन है, जो परेशानी है, जो नुकसान हो चुका है, उसके बा, बारे में अगर अड़े रहे, खड़े रहे तो दूरियाँ बनी रहेंगी। ये आप इससे छुटकारा चाह रहे हैं। आप चाह रहे हैं कि इस दुविधा से बाहर निकला जाए, इस टेंशन को ख़त्म किया जाए, इस ये जो आँखों पर पट्टी बंधी है इसको खोला जाए। आप चाह चाहते हैं कि स्टेबल हुआ जाए, जो दिक्कतें हैं, जो परेशानियाँ हैं, उन, उनके बारे में बातें की जाए। तो आप उनसे चाहते हैं कि चाहे ये रिश्ता बने या ना बने, लेकिन आप इसमें एक समझौता चाहते हैं, एक इसको दुविधा में नहीं रखना चाहते, एक तरफा आप चाह रहे हैं। आप चाहते हैं कि जो ये चौराहे पर या दोराहे पर खड़े हुए हैं, जो दोनों तरफ की सोच रहे हैं, उससे बाहर निकला जाए। आप इस रिश्ते ऐसे रिश्ते से हो सकता है कि बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं कि जो परेशानियाँ, जो टेंशन, जो दिक्कतें हैं, उनसे बाहर निकला जाए। आप इसके बारे में उनसे खुलकर बातें करना चाह रहे हैं और रिश्ते के बारे में सोच रहे हैं। ये नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स का कार्ड आया है, तो ये रिलेशन जो आपका आउटकम है आपके आपके रिलेशन का, उसके लिए कार्ड आया है। तो कहीं ना कहीं आप सोच रहे हैं कि जो ये रिश्ता है इतनी बड़ी भी बात नहीं हुई है, जो इस आपने अपने आप को इत, इतना दुख दे लिया है। या कहने का मतलब है कि ये रिश्ते इतनी बड़ी बात नहीं है। अगर आप सोमनिया जैसी प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, इसको बड़ा बढ़ाएँगे तो ये रिश्ता और भी ख़राब हो सकता है। अगर आप इसमें प्यार चाहते हैं, मोहब्बत चाहते हैं, तो टेंशन को छोड़कर जो इतनी बड़ी दिक्कत नहीं है, उस दिक्कत के से बाहर निकलने की आपको कोशिश करनी पड़ेगी, बातें करनी पड़ेंगी, तभी आप इस रिलेशन को आगे बढ़ा सकते हैं। इससे बाहर निकलने की आपको ज़रूरत है, नहीं तो आप हेल्थ वाइज भी अपने रिश्ते को ख़राब कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट्स दीजिए। और चलिए फिर मिलते हैं। अपना प्यार और आशीर्वाद मुझ पर बनाए रखिएगा। तब तक के लिए नमस्ते, thank you so much.